Hello students, this is Dharmendra and welcome to DBN family. दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म का नेक्स्ट लेक्चर। प्रीवियस लेक्चर में दोस्तों आपको याद होगा हमने वेजिटेटिव प्रोपगेशन में नेचुरल मेथड आपको बताया था, natural method of vegetative propagation. Natural method of vegetative propagation में दोस्तों हमने आपको एरियल, सब एरियल ऐसे करके मेथड्स बताए थे। आपको याद होगा दोस्तों हमने राइजोम के बारे में बताया था, ट्यूबर के बारे में बताया था, कॉर्म के बारे में बताया था, रनर के बारे में बताया था। ये जितनी भी चीज़ें बताई दोस्तों एग्जाम्पल के साथ आपको लर्न होनी चाहिए, राइट। सो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसी का नेक्स्ट टॉपिक। पहले हमने natural method of vegetative propagation पढ़ा था, आज हम artificial method of vegetative complete, uh, vegetative method study करेंगे। स्टूडेंट artificial या फिर वेजिटेटिव horticulture, artificial को हम horticulture भी कहते हैं। artificial या horticulture vegetative propagation में एग्जैक्टली होता क्या है, इसमें हम ह्यूमन, ह्यूमन अपनी अकॉर्डिंग, अप, अपनी डिज़ायर के अकॉर्डिंग, ह्यूमन रिक्व-, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रोपोगेट करते हैं। मोस्टली दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो artificial या फिर horticulture vegetative propagation होता है, ये ज़्यादातर इसके लिए बेस्ट कंडीशन, जो बेस्ट सीजन होता है वो रेनी सीजन या फिर स्प्रिंग सीजन होता है। अगर हम artificial या हॉर्टिकल्चर्स की बात करें दोस्तों तो ये चार टाइप्स के होते हैं। इसमें cutting आता है, layering आता है, grafting आता है और micropropogation आता है। इसमें cutting, layering, grafting तो हम डिटेल इसी चैप्टर में स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स, लेकिन micropropogation को हम strategies for enhancement in food production में एकदम डिटेल में स्टडी करेंगे। So students let's get started. Artificial या फिर horticulture vegetative propagation start करने जा रहे हैं। तो आज हम स्टूडेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं artificial, artificial या स्टूडेंट्स को horticulture भी कहते हैं, horticulture vegetative propagation, propagation या स्टूडेंट्स ये ध्यान देना ध्यान से, ये हम पढ़ने जा रहे हैं artificial horticulture vegetative propagation. इसके अंदर स्टूडेंट्स पहले हम एक दो पॉइंट जो आपको अभी हमने बताया वो बहुत अच्छे से हमें पता होना चाहिए स्टूडेंट्स। पहला पॉइंट हमने बताया कि ह्यूमन जो होते हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग प्रोपोगेट कराते हैं। सो बाय इसके लिए हम लिखेंगे students by this, by this we propagate. कैसे वी प्रोपोगेट क्या कराते हैं स्टूडेंट्स, डिजायर्ड वैरायटी को हम प्रोपोगेट कराते हैं। We propagate desired, desired variety according to, according to किसके अकॉर्डिंग दोस्तों हमने बताया था, according to human requirements. So according to human requirements. Requirements yes students, ये बहुत अच्छे से हमें पता होना चाहिए। इस मेथड में हम प्रोपोगेट कराते हैं डिज़ायर वैरायटी को अकॉर्डिंग टू ह्यूमन रिक्वायरमेंट्स। जैसे ह्यूमन की रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग ही प्रोपोगेट कराते हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर इसके अंदर बात करें दोस्तों, तो ये जो मेथड होता है मोस्टली या फिर इसके लिए बेस्ट कंडीशन जो होती है वो कब होती है, rainy season and spring season. So done mostly in, done mostly in rainy, rainy and spring season. या स्टूडेंट्स, रेनी या फिर स्प्रिंग सीजन इसके लिए बेस्ट कंडीशन होती है। अगर इसकी बात करें दोस्तों तो ये बेसिकली चार टाइप्स के होते हैं, ये फोर टाइप्स होते हैं। आपको एक एक टाइप्स हम डिटेल में स्टडी करेंगे, एक एक टाइप को हम आपको एकदम डिटेल में स्टडी कराएंगे। सबसे पहला होता है cutting. सो स्टूडेंट्स पहला है cutting, cutting को भी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। सेकंड है layering, layering भी क्या होती है उसको भी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। थर्ड है दोस्तों grafting, grafting के बारे में भी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। एक last students micropropagation, micropropagation को हम नेक्स्ट micropropagation स्टूडेंट्स ये micropropagation जो है इसको हम पढ़ेंगे strategies for enhancement in food production में डिटेल में। फिलहाल यहाँ पे हम micropropagation के बारे में डिटेल में स्टडी नहीं करेंगे, डिटेल में स्टडी करेंगे strategies for enhancement in food production. तो दोस्तों इन सब में सबसे पहला स्टार्ट करने जा रहे हैं हम cutting. cutting बेसिकली एग्जैक्टली होती क्या है आप ध्यान से समझिएगा बहुत अच्छे से। दोस्तों एक चीज़ यहाँ ध्यान रखिए, पहले इसमें क्वेश्चंस जो थे वो एग्जाम्पल बेस्ड आया, आया करते थे। Example based in the sense आपसे क्वेश्चन पूछ, पूछ लिया जाएगा कि cutting का क्या एग्जाम्पल है, grafting का क्या एग्जाम्पल है, layering का क्या एग्जाम्पल है। That means questions जो आते थे that is based on examples. But nowadays students अब क्या है, इसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस का मतलब होता है अभी हम जो इसके अंदर कॉन्सेप्ट बताएंगे, cutting कैसे होती है, grafting कैसे होती है, layering कैसे होती है, तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब तो ध्यान रखना स्टूडेंट्स, हमें कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होना चाहिए और उसके बाद हमें एग्जाम्पल्स लर्न होने चाहिए। सो स्टूडेंट्स पहला हम स्टार्ट करने जा रहे हैं cutting. cutting जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है दोस्तों, cutting यानी कि कट करना। आपको ऐसे नाम से ही समझ में आ रहा है इसमें बेसिकली होगा क्या। इसमें स्टूडेंट्स हम कट करेंगे, चाहे stem हो, चाहे root हो, चाहे leaf हो। stem, root और leaf को हम कट करेंगे और सॉइल में प्लांट कर देंगे और एक नया प्लांट बन जाएगा।
अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन ये आता है कि नया प्लांट बनेगा कैसे। नया प्लांट बनने का मतलब होता है इसके अंदर root का इनिशिएशन होना चाहिए, root का इनिशिएशन होना चाहिए तभी नया प्लांट बनेगा, राइट स्टूडेंट्स। और root इनिशिएट करने के लिए कुछ केमिकल्स हम यूज़ करते हैं जिसको हम ऑक्सिन्स कहते हैं। ये root प्रमोटिंग केमिकल्स होते हैं ऑक्सिन्स। जैसे दोस्तों आपने नाम सुना होगा indole acetic acid, indole butyric acid, butyric acid, naphthalene acetic acid. तो ऐसे बहुत सारे केमिकल्स मार्केट में अवेलेबल है, प्लांट भी ये नेचुरली, नेचुरली भी मिलते हैं, तो बेसिकली इनका हम यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना। वैसे आपने ये cutting वाला मेथड आपने किया होगा, जैसे कि नॉर्मली गांव में क्या किया जाता है, हम क्या करते हैं, रोज़ जो होता है उसका stem लेते हैं, उसकी stem को कट करते हैं। stem को कट करने के बाद नीचे वाले हिस्से में जो हमें प्लांट सॉइल, जो हमें सॉइल में प्लांट करना होता है उसके अंदर हम काउ डंक वगैरह लगा के प्लांट कर देते हैं और वो एक नया प्लांट बना लेता है, एक नया रोज़ का प्लांट बन जाता है। तो बेसिकली, जैसे बेसिकली सिंपल मेथड है cutting. तो cutting में हम क्या करते हैं आप ध्यान से समझिए। cutting में बेसिकली हम कट करेंगे स्टूडेंट्स, कट करेंगे किसको, कट पीसेस ऑफ, किसके किसके पीसेस को कट करेंगे हमने आपको बता दिया, root stem leaf. तो ध्यान रखना stem को भी कट करेंगे, root को भी कट कर सकते हैं और leaf को, यानी कि root हो चाहे stem हो चाहे leaf हो, सबको कट करेंगे और उसके बाद उसको प्लेस कर देंगे सॉइल में। Pieces of stem cut and placed in soil. उसके बाद दोस्तों हम इसको सॉइल में प्लेस कर देंगे, फिर ये नया प्लांट बना लेगा, right. So to form new plant, to form new plant. तो ये एक नया प्लांट का फॉर्मेशन कर जाएगा। ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें cutting के बारे में पता होना चाहिए। स्टूडेंट इसके, इसके लिए भी कुछ प्री रिक्वेस्ट कंडीशन है। प्री रिक्वेस्ट कंडीशन यानी जो सबसे ज़रूरी कंडीशन है वो क्या होती है। जैसे कि आपको याद होगा हमने बड बताया था कि एक बड एक प्री रिक्वेस्ट कंडीशन है, अगर बड नहीं है तो natural method of vegetative propagation नहीं होगा। तो स्टूडेंट्स हमें ध्यान रखना है इसकी प्री रिक्वेस्ट कंडीशन क्या है। प्री रिक्वेस्ट कंडीशन है दोस्तों इसमें root का formation, induction, initiation of root system होना चाहिए, राइट। सो स्टूडेंट्स या तो इसमें आप इंडक्शन कह लो या फिर initiation, initiation of root system. या स्टूडेंट्स इसमें root सिस्टम का इनिशिएशन होना बहुत ज़रूरी है। अगर root सिस्टम का इनिशिएशन नहीं हुआ यानी कि इंडक्शन नहीं हुआ तो ये नया प्लांट का फॉर्मेशन भी नहीं होगा। दोस्तों क्या करते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया एक stem लेंगे, stem को कट करेंगे और stem को कट करने के बाद जो root प्रमोटिंग केमिकल्स होते हैं उन root प्रमोटिंग केमिकल्स में डिप करेंगे और डिप करने के बाद उसको सॉइल में प्लेस्ड कर देंगे। Root promoting root root promoting chemical जो होते हैं ऑक्सीजन्स होते हैं, ऑक्सीजन जो होते हैं ये बेसिकली root का फॉर्मेशन करने में हेल्प करते हैं। ये नेचुरली प्लांट्स में प्रेजेंट भी होते हैं और ये हमें मार्केट में मिलते हैं। तो दोस्तों मार्केट से हम इसको परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन लिखने जा रहे हैं, root promoting root promoting promoting chemicals. तो स्टूडेंट्स root प्रमोटिंग केमिकल्स को आप शॉर्ट फॉर्म में आर पी सी एस लिख सकते हो। root प्रमोटिंग केमिकल्स बेसिकली कौन होते हैं? ऑक्सीजन्स होते हैं। और ये ऑक्सीजन्स कौन कौन होते हैं? Indole acetic acid, indole butyric acid और नेप्थेनिल एसिटिक एसिड। ये होते हैं स्टूडेंट्स root प्रमोटिंग केमिकल्स। तो ये root प्रमोटिंग केमिकल्स जो होते हैं इसको यूज़ किया जाता है। अब स्टूडेंट्स इसमें ये जो बेसिकली हमने cutting स्टडी किया, ये cutting, अब ये देखो, अब इसमें हम बेसिकली cutting के बारे में बताया। अब हम आपको बताएंगे root cutting क्या होती है, सॉरी stem cutting क्या होती है, leaf cutting क्या होती है, root cutting होती है। हम डिटेल में इनके टाइप्स को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला हम स्टडी करने जा रहे हैं stem cutting. तो स्टूडेंट्स अब हम stem cutting सबसे पहले स्टडी करने जा रहे हैं। दोस्तों दोस्तों याद रखना, मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखाया था न्यू प्लांट का फॉर्मेशन होता है। यहाँ हमने लिखा है न्यू प्लांट का फॉर्मेशन होता है। न्यू प्लांट का फॉर्मेशन का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? न्यू प्लांट का फॉर्मेशन का मतलब होता है root सिस्टम होना चाहिए, सूट सिस्टम डेवलप होना चाहिए। तो उसमें root सिस्टम भी डेवलप होगा और सूट सिस्टम डेवलप होगा। तो इस तरीके से एक नया प्लांट का फॉर्मेशन हो जाएगा, राइट। अब स्टूडेंट्स हम बेसिकली स्टडी करने जा रहे हैं stem cutting. Stem cutting क्या होती है ध्यान से समझिएगा। Stem cutting stem cutting basically हम 20 से 30 सेंटीमीटर एक लॉन्ग stem को कट करते हैं स्टूडेंट्स, और उसके बाद लॉन्ग stem जो कट करेंगे स्टूडेंट्स को हम, उसका जो लोअर एंड होता है, उसका जो लोअर एंड होगा उसको डिप करेंगे आरपीसीज में, यानी root प्रमोटिंग केमिकल्स में, और फिर उसके अंदर नया प्लांट फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी एडवेंटिशियस रूट्स बन जाएंगी, root सिस्टम बन जाएगा और शूट बन जाएंगे, यानी शूट सिस्टम बन जाएगा। इस तरीके से दोस्तों stem cutting होती है। तो ध्यान से समझिए बेसिकली stem cutting क्या होती है, बहुत आसान सा है स्टूडेंट्स। Stem cutting, cutting में हम पहला पढ़ने जा रहे हैं student stem cutting. Stem cutting होगा क्या, सबसे पहला जो हमने आपको बताया वही twenty to twenty to thirty centimetre long stem is cut. पहला काम हमें करना है twenty to thirty centimetre long stem is cut, यानी सबसे पहले हम 20 से 30 सेंटीमीटर लॉन्ग stem को कट करेंगे। कैसे स्टूडेंट्स ध्यान से समझिए, इस तरीके से सपोज सपोज स्टूडेंट्स ये कोई प्लांट है, ये उसका root सिस्टम है और ये उसका सूट सिस्टम है। ये root सिस्टम और सूट सिस्टम हम बेसिकली क्या करेंगे, इसको यहाँ से कट करेंगे, 20 टू 30 सेंटीमीटर कट करेंगे stem को। तो हमने stem को बेसिकली 20 से 30 सेंटीमीटर कट किया, तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास ये आ गया stem, ये रहा stem, राइट। अब स्टूडेंट्स को बेसिकली इसको करना क्या है, इसको हम प्लेस करेंगे, डिप्ट करेंगे। डिप कहाँ करेंगे आपको मैंने बताया, लोअर एंड ऑफ stem, इसका जो लोअर एंड है ये वाला, lower end of the stem is dipped in, कहाँ डिप करेंगे स्टूडेंट, जो हमने ऑक्सीजन्स बताए थे उन ऑक्सीजन्स में डिप करेंगे, यानी आरपीसीज में, डिप्ड इन आरपीसीज, यानी ये सभी के सभी क्या हैं, ऑक्सीजन्स हैं, यानी root प्रमोटिंग केमिकल्स है, ये root का फॉर्मेशन करेंगे। और जब इसको डिप करने के बाद हम सॉइल में प्लेस करेंगे स्टूडेंट्स, तो इसके अंदर ऐसे इस तरीके से root का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी root सिस्टम बन जाएगा। और ये रहा पूरा का पूरा सूट सिस्टम, और यहाँ पे दोस्तों बन जाएंगे एडवेंटिशियस root, राइट। तो इस तरीके से दोस्तों stem cutting होती है। stem cutting दोस्तों आपसे बेसिकली पूछा जाएगा stem cutting में एग्जैक्टली होते कैसी है, या फिर आपसे इसके एग्जाम्पल्स पूछे जाएंगे। इसका सबसे मेन एग्जाम्पल स्टूडेंट है रोज़, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे लिख देते हैं स्टूडेंट्स। एग्जाम्पल हम और कुछ भी एक्स्ट्रा एग्जाम्पल भी लिखेंगे, बट मेन इंपॉर्टेंट थिंग आपको रोज़ ही याद रखना है। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है स्टूडेंट्स रोज़। दूसरा एग्जाम्पल है चाइना रोज़। स्टूडेंट्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रोज़, यानी ये रोज़ का जो एग्जाम्पल है वो आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए। इसके एग्जाम्पल दो तीन एग्जाम्पल और हम बता दे रहे हैं, लेकिन बस आपको लर्न जो होता है जो इंपॉर्टेंट है वो रोज़ है, याद होना चाहिए, ठीक है ना। तो इसमें तीसरा एग्जाम्पल आता है दोस्तों सिट्रस। सिट्रस रोज़ हो गया, चाइना रोज़ हो गया, सिट्रस हो गया। इसमें इसके अंदर स्टूडेंट्स टी भी आती है और कॉफ़ी भी आती है स्टूडेंट्स। सो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको एग्जांपल्स भी लर्न होने चाहिए। stem cutting के एग्जांपल रोज़ है, यानी रोज़ का जो रोज़ जो है दोस्तों, रोज़ के आप 20 से 20 से 30 सेंटीमीटर कट stem को कट करोगे, उसके बाद उसको ऑक्सीजन्स पे डिप करोगे। ऑक्सीजन्स जो होते हैं दोस्तों, जो root प्रमोटिंग केमिकल्स है, ये आपको मार्केट में मिल जाएंगे, मार्केट में अवेलेबल होते हैं। उसके बाद फिर आप इसको सॉइल में प्लेस करते हो, और जब आप इसको सॉइल में प्लेस करोगे तो एडवेंटिशियस root का फॉर्मेशन हो जाएगा। या, याद होगा मैंने आपको प्री रिक्वेस्ट कंडीशन भी बताई थी, इंडक्शन ऑफ root, यानी root जो होती है उसका इंडक्शन होना चाहिए, इनिशिएशन ऑफ root सिस्टम होना चाहिए। सो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने सबसे आपको पहला बता दिया जिसको हम कहते हैं stem cutting, right. Stem cutting के बाद स्टूडेंट्स अब हम दूसरा स्टडी करेंगे, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। stem cutting के एग्जाम्पल्स अच्छे से याद लर्न करना स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल्स भी आपको लर्न होने चाहिए। कॉन्सेप्ट्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है ही, but examples are also important. So examples भी आपको लर्न होने चाहिए स्टूडेंट्स। अब हम आपको बताने जा रहे हैं एग्जैक्टली leaf cutting.
ध्यान से समझिएगा स्टूडेंट्स, छोटे छोटे टॉपिक्स हैं। Leaf cutting, leaf cutting, leaf cutting में क्या करते हैं बेसिकली, इसके जो leaf को दो स्टूडेंट्स पहले ट्रांसवर्सली कट करते हैं, फिर हॉरिजॉन्टली उसको प्लेस कर देते हैं। leaf को पहले ट्रांसवर्सली कट करेंगे, फिर हॉरिजॉन्टली उसको प्लेस कर देते हैं, इस तरीके से होता है। और इसके अंदर भी अगर हम प्री रिक्वेस्ट कंडीशन की बात करें leaf cutting में, प्री रिक्वेस्ट कंडीशन क्या होती है स्टूडेंट्स, ये प्री रिक्वेस्ट कंडीशन leaf में क्या होगी ये हमें ध्यान रखना है। यहाँ पे भी root, root का इनिशिएशन या फिर एडवेंटिशियस बड का होना जरूरी है, तो root इनिशिएशन हमें याद रखना है स्टूडेंट्स, root इनिशिएशन या फिर adventitious bud, this is very important. So students कुछ है नहीं इसमें, आसान सा तरीका है, इसको हम पहले ट्रांसवर्सली कट करेंगे और फिर हॉरिजॉन्टली प्लेस कर देंगे। इसको डिटेल में हम इसको डायग्राम बना के नहीं स्टडी करने वाले। हाँ, इसका एग्जाम्पल जो है बहुत अच्छे से ध्यान रखना, इसको हम स्नेक प्लांट, इसका एक एग्जाम्पल स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट के एग्जाम्पल्स को बहुत अच्छे से ध्यान रखना दोस्तों। सेंसीवेरिया भी कहते हैं इसको, इसके एग्जाम्पल्स को, इसको हम स्टूडेंट्स सेंसीवेरिया भी कहते हैं। तो आपको अगर ये एग्जाम्पल्स भी याद आता है तो इसको भी अच्छे से ध्यान रखिएगा, सेंसीवेरिया भी कहते हैं students, right. Okay so students, अब हम, अब हमने stem cutting कंप्लीट कर लिया, leaf cutting कंप्लीट कर लिया, अब हम इसके आगे स्टडी करते हैं। अब स्टूडेंट्स जैसे हमने, अ, stem cutting का, का पढ़ा, leaf cutting पढ़ा, और उससे वैसे ही सेम एग्जैक्टली root cutting भी होता है। तो यहाँ पे भी root cutting में भी कुछ है नहीं स्टूडेंट्स, इस यहीं पे छोटा सा टॉपिक है। root cutting भी ऐसे ही होता है और root cutting के एग्जाम्पल्स भी हम आपको बता देते हैं। root cutting की बात करते हैं स्टूडेंट्स, ये रहा root cutting. root cutting की भी root cutting की भी स्टूडेंट्स इसकी भी प्री रिक्वेस्ट कंडीशन होती है, यानी एडवेंटिशियस रूट्स या फिर एडवेंटिशियस बड्स होना बहुत ज़रूरी है। तो प्री रिक्वेस्ट कंडीशन जो है दोस्तों ये क्या है, एडवेंटिशियस रूट्स या फिर एडवेंटिशियस बड्स। नॉर्मली स्टूडेंट्स हमने आपको बताया था stem जो होता है वहाँ पे बड प्रेजेंट होती है, बट leaf और stem, leaf और root पे भी बड प्रेजेंट हो सकती है। ये भी सेम एग्जैक्टली उसी तरीके से होगा स्टूडेंट्स। इसके भी कुछ एग्जांपल्स हम आपको बता देते हैं, ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स। लेमन इसमें आता है दोस्तों, टैमरिन जो होता है वो भी इसके अंदर आता है, ब्लैकबेरी और रस्कबेरी भी आता है। तो ये चार के चार एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। लेमन, टैमरिंड, ब्लैकबेरी Raspberry. So these are the examples of root cutting. Students, ये root cutting है, हमने आपको root cutting के बारे में बता दिया। तीन चीज़ें हमें स्टडी करनी है स्टूडेंट्स। सबसे पहला हमने स्टडी किया cutting, फिर हम स्टडी करेंगे layering, फिर हम पढ़ेंगे, पढ़ेंगे grafting. तो स्टूडेंट्स अब हम layering स्टार्ट करेंगे। आज का स्टूडेंट्स लेक्चर छोटा होगा, इसमें हम सिर्फ और सिर्फ cutting के बारे में स्टडी करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स हम layering और grafting दोनों को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, सो, सो that कि हमारा ये जो ये पार्ट है artificial या फिर horticulture vegetative propagation complete हो सके। उसके बाद थोड़ा सा टॉपिक और बचा है स्टूडेंट्स, जल्दी ही चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। आप अच्छे से पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।